ओम शांति। आज 25 अप्रैल 2023 है। रूहानी शान क्या है, हद के शान क्या होते हैं, दोनों के अंतर को हम आज के Slogan द्वारा जानते हैं। सुनेंगे आज का Slogan. रूहानी शान में रहने वाले कभी हद के मान शान में नहीं आ सकते। इस कलयुगी दुनिया में लोग तीन चीज़ों को बहुत दिल से चाहते हैं और वो तीन चीज़ें हैं नाम, मान और शान। इन तीन चीज़ों के आधार से ही वे अपने जीवन बिताते हैं और इन तीनों के लिए ही वे अपने जीवन जीते हैं और इसीलिए इन तीनों के लिए ही वे दिन रात मेहनत भी करते हैं, पसीना बहाते हैं और ना मिले तो उसके लिए लड़ने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। बाबा ने हम बच्चों को रूहानी नाम, मान और शान दिए हैं। हम सब के रूहानी नाम हैं ब्रह्मा कुमार और कुमारियाँ। शिववंशी ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ कहा जाता है। जो पिता का नाम है वही हम बच्चों का नाम है। और रूहानी मान भी दी है। रूहानी मान है स्वमान, जो बाबा ने हम सबको टाइटल दिए हैं, जो स्वयं भगवान ने हमारा मान रखा है, वही स्वमान हमारी रूहानी मान है। और तीसरा है रूहानी शान। रूहानी शान हमको सबसे ज़्यादा शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा ने दिए हैं। और सर्वश्रेष्ठ शान क्या है? हम सब उस स्वयं परम पिता परमात्मा के हम रूहानी संतान हैं, ये सबसे श्रेष्ठ शान है। और दूसरा, हम दिल तख्त नशीन हैं, ये भी एक रूहानी श्रेष्ठ शान है। और तीसरी शान क्या है? भविष्य राज्य अधिकारी है हम। जो भविष्य राज्य अधिकारी होते हैं वे तिलकधारी होते हैं, ताजधारी होते हैं और तख्त नशीन होते हैं। ये श्रेष्ठ शान हमें इस संगम युग पर मिले हैं। तो नाम, मान और शान रूहानी हम सब बच्चों को मिले हैं। जिन बच्चों को अपने इन नाम, मान, शान, रूहानी नाम, मान, शान को सदा स्मृति में रखते हैं, स्मृति स्वरूप होकर के इस जीवन में आगे बढ़ते हैं, वे कभी भी लौकिक या हद के नाम, मान, शान के पीछे नहीं जाते। उनके मन में कभी मान या शान की इच्छा नहीं रखते।
लेकिन बाबा कहते हैं बच्चों को कई बारी हद के शान और रूहानी शान में कंफ्यूजन हो जाते हैं। कई बार बच्चे कहते हैं, बाबा जो वार्तालाप करते हैं ब्रह्मा बाबा के साथ शिव बाबा, तो बाबा ने एक मुरली में यही बताया है कि बच्चे समझते हैं कि ये शान तो अच्छी है ना, ये शान तो हमें हमारे पास होनी चाहिए। तो इसीलिए बाबा ने इस रूहानी शान और हद के शान को के बीच में कंफ्यूजन ना हो, इसके लिए दो कसौटी दी है। एक कसौटी है फीलिंग। यदि कोई बच्चे हद के शान में आ जाते हैं तो कैसे पता चले कि हद के शान है? तो इससे पता चलेगा कि जब हम कभी हद के शान में आते हैं तो हमारे अंदर फीलिंग के फ्लू आएंगी। कोई मुझे समझाने दे या मजाक में भी कोई बोलते हैं तो मुझे तुरंत फीलिंग के फ्लू आती हैं। रूहानी शान में रहने वाले आत्मा कभी भी फीलिंग में नहीं आएंगी, सेल्फ रियलाइज़ करेंगे, अपने आप को परिवर्तन करेंगे। दूसरी कसौटी है परेशानी। जो हद के शान में होते हैं वो बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं, टेंशन में आ जाते हैं, डिस्टर्ब हो जाते हैं। रूहानी शान वाली आत्मा कभी भी टेंशन में नहीं आते, ना ही परेशान होते, परंतु खुशी-खुशी अपने जीवन को आगे बढ़ाते रहते हैं। तो ये है रूहानी नाम मान शान रहने की, में रहने की निशानी। ओम शांति।